Hello BSc second year inorganic chemistry में हम यूनिट फर्स्ट का अध्ययन कर रहे थे।
नहीं।
Chemistry of Transition एलिमेंट्स या कहें तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स का अध्ययन, जिसके अंतर्गत अभी तक हमने पढ़ा कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या हैं, उन्हें हम Transition एलिमेंट्स क्यों बोलते हैं, उनकी वो स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज़ कौन कौन सी हैं। तो उसी को हम कंटिन्यू करते हुए अब आगे पढ़ते हैं। मुख्य रूप से पहले फर्स्ट Transition सीरीज़ के बारे में और बाद में सेकंड और थर्ड Transition सीरीज़ के लिए, और फिर लास्ट में हम तीनों Transition सीरीज़ का कंपैरिजन करेंगे। तो जो फर्स्ट Transition सीरीज़ है, या हम कहें कि डी ब्लॉक जो एलिमेंट्स हैं, Transition एलिमेंट्स हैं, उनका मेन प्रॉपर्टी है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करना। तो ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट किस प्रकार की शो की जाती है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाइटेनियम से लेकर कॉपर तक यहाँ पर इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रखी है। और यहाँ जब आप इनका number of the oxidation state देखेंगे तो ये इस प्रकार से ये ट्रेंड है। इसका मतलब ये हुआ कि सीरीज़ में जब हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो number of oxidation state mid तक बढ़ती है और उसके बाद वापस घटने लग जाती है। तो वो हमने बात कर ली थी कि जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो किस वजह से है, एन एस के जो इलेक्ट्रॉन है उनकी वजह से लोवेस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, और जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट है वो N S plus N minus one D के जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उनकी वजह से। तो यहाँ जब हम देखते हैं तो मैग्नीज फर्स्ट Transition सीरीज में मैग्नीज का मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सेवन, क्योंकि मैग्नीज का एटॉमिक नंबर है ट्वेंटी फाइव और इसके वैलेंसी सेल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है three D five four S two.
तो उसके अकॉर्डिंग इसका जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है वो एन एस के दो इलेक्ट्रॉन और N minus one D three D में जो पाँच इलेक्ट्रॉन है पाँचों ही अनपेड इलेक्ट्रॉन है, इसलिए वो बॉन्डिंग में भाग ले सकते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग इसका maximum oxidation state plus seven हो गया। फिर जब हम मैग्नीज से आगे राइट हैंड की तरफ चलते हैं, जिंक की तरफ चलते हैं, तो डी इलेक्ट्रॉन्स पेयरिंग करने लग जाते हैं, जिससे अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन की संख्या घटने लग जाती है और उनके साथ साथ जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो भी घटने लग जाती है। यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो ऑक्सीडेशन स्टेट हैं ये अलग अलग कलर में शो करी गई है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो कंपाउंड है ये इस ऑक्सीडेशन स्टेट में ये स्पेसिफिक कलर शो कर रहे हैं। तो ये भी हमने प्रॉपर्टीज़ में अध्ययन किया था कि जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स है वो जो है एलिमेंट्स के जो कंपाउंड्स हैं या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स हैं वो मोस्टली कलरफुल होते हैं। वो कलरफुल होने का रीज़न क्या है वो भी हमने अध्ययन किया था। जैसे यहाँ पर ये मैग्नीज के लिए है, मैग्नीज की प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट भी है, प्लस थ्री है, plus four, plus six, plus seven, और इन पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन स्टेट में ये जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होगा उस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का कलर कैसा होगा वो यहाँ पर ये शो किया हुआ है। तो ये ऑक्सीडेशन स्टेट इनके कंपाउंड फॉर्म में जो कलर शो करने वाले हैं उनके साथ उसी के साथ इनको रिप्रेजेंट किया गया है। यहाँ पर फर्स्ट Transition सीरीज की जो मेटल्स हैं उनको कंपेयर किया है पोटेशियम के साथ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि पोटेशियम का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 63.5 है, जबकि transition series, first transition series में हम देखते हैं chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, इनका मेल्टिंग पॉइंट पोटेशियम की तुलना में बहुत ज़्यादा है। और अगर हम ये फर्स्ट Transition सीरीज़ के मेल्टिंग पॉइंट को अगर देखते हैं तो ये उन कंपाउंड्स या उन एलिमेंट्स के लिए ज़्यादा है जहाँ पर अनपेड इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि वहाँ पर फिर वो मेटेलिक बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं, ज़्यादा अधिक संख्या में बन जाते हैं। यहाँ पर ये इनका कंपैरेटिव डेंसिटी शो किया गया है।
जब हम रिएक्टिविटी की बात करते हैं तो ये यहाँ पर वाटर के साथ या ऑक्सीजन के साथ उनका रिएक्टिविटी शो किया गया है। और यहाँ पर एक जनरल जो डिफरेंस है वो क्या देखेंगे कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं या फ़र्स्ट Transition सीरीज़ के जो मेटल्स हैं, ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो करते हैं, ये मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव भी होती है। लेकिन यहाँ जब हम कंपैरिजन में देख रहे हैं तो ये देख रहे हैं कि इनका जो रिएक्टिविटी है फिर एस ब्लॉक मेटल्स की तुलना में कम क्यों है? तो इसका रीज़न ये है कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं, ये इनका जो पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी हाई होने की वजह से ये एनवायरमेंटल जो मॉइस्चर है या ऑक्सीजन है, ये उससे कवर हो जाते हैं, उसके साथ कंबाइंड हो जाते हैं। तो इनकी जो रिएक्टिव सरफेस है जल्दी से उनसे कवर हो जाती है। एक्टिव साइड कवर होने की वजह से फिर वो जो रिएजेंट है जिनके साथ रिएक्शन करना है, उस रिएक्शन करने में वो टाइम लेती है, इस कारण इसका रिएक्टिविटी कम हो जाता है। अब यहाँ पर जैसे एग्जांपल यह है पोटेशियम क्लोराइड का और कॉपर क्लोराइड का, तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि पोटेशियम क्लोराइड वाइट फॉर्म में है और यहाँ पर ये कलर्ड कंपाउंड के रूप में है। तो कलर्ड कंपाउंड क्यों होगा वो आपने उसमें पढ़ा कि जो फर्स्ट Transition सीरीज़ के एलिमेंट्स हैं उनमें डी टू डी ट्रांजिशन होता है, उसकी वजह से कलर हो सकता है, या फिर दूसरा रीज़न क्या था, चार्ज ट्रांसफ़र, चार्ज ट्रांसफ़र की वजह से भी कलर शो कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्यूप्रस और क्यूप्रिक आयन उन दोनों का भी कलर अलग-अलग है। तो यहाँ पर ये प्लस वन फॉर्म में है, प्लस वन आयन अवस्था में, ये प्लस टू आयन अवस्था में है। तो यहाँ पर प्लस वन और प्लस टू आयन अवस्था में कलर अलग-अलग होने का रीज़न क्या हो सकता है? तो इसका रीज़न होगा कि जो स्प्लिटिंग होती है टी टू जी और ई जी के बीच में, वो इन दोनों के बीच में अलग-अलग होगी, क्योंकि स्प्लिटिंग को जो प्रभावित करने वाले कारक हैं उसमें मेटल का चार्ज भी एक फैक्टर है। तो मेटल का चार्ज अगर अलग-अलग है तो वो जो डेल्टा वैल्यू है वो डेल्टा वैल्यू अलग-अलग होगा, और डेल्टा वैल्यू अगर असमान है तो वहाँ पर टी टू जी और ई जी के बीच में जो इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन है वो ट्रांजिशन करवाने के लिए जो रिक्वायर्ड एनर्जी है उसका मान भी असमान होगा, इस वजह से कलर भी भिन्न आएगा।
तो ये जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं थ्री डी सीरीज़ की या फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ की, ये हाईएस्ट ऑक्सीजन स्टेट्स शो करती हैं और वो हाईएस्ट जो ऑक्सीजन स्टेट है ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके रिड्यूस हो जाती है। जब ये रिड्यूस होती है इसका मतलब ये दूसरे जो रिएजेंट्स हैं उनका ऑक्सीडेशन कर सकती है। तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में भी बिहेव करती है। यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में के और पोटेशियम डाइक्रोमेट ये शो किया हुआ है। तो के और पोटेशियम डाइक्रोमेट दो अलग अलग मेटल आयन के कंपाउंड हैं, तो दोनों का कलर भी अलग अलग है। एक जो स्पेशल प्रॉपर्टी है वो है डिसप्रोपोर्शनेशन या असमानुपातन। डिसप्रोपोर्शनेशन या असमानुपातन का मतलब सीधा सा क्या है कि जब एक किसी एलिमेंट का कोई एक आयन है वो रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों प्रोसेस में एक साथ भाग लेता हो तो वहाँ पर हम कहेंगे कि उसका असमानुपातन हो रहा है। जैसे यहाँ पर ये जो रिएक्शन कॉपर के ऑक्साइड का लिया है, यहाँ पर ये क्यूप्रस क्यूप्रस ऑक्साइड का रिएक्शन जब एच टू एस ओ फोर के साथ करवाया गया तो इस प्रकार से हमें सी यू और C U S O four प्राप्त हो रहे हैं। तो यहाँ पर ये C U plus one form में है और यहाँ ये सी यू इसका जो चार्ज है वो जीरो है, तो जीरो ऑक्सीजन स्टेट, और यहाँ पर ये सी यू प्लस टू अवस्था में है। तो यहाँ आप क्या देखेंगे, सी यू प्लस वन के जो दो मोल हैं उनमें से एक मोल का सी यू प्लस वन से सी यू प्लस टू में कन्वर्जन हो गया, इसका मतलब यहाँ पर ऑक्सीकरण हो गया। और जो दूसरा मोल है सी यू प्लस वन का, वो सी यू प्लस वन से सी यू उदासीन में कन्वर्ट हो गया, इसका मतलब उसका क्या हो गया, रिडक्शन। तो यहाँ पर सी यू प्लस वन आयन का ऑक्सीडेशन भी हुआ और रिडक्शन भी हुआ। इस प्रकार की जो रिएक्शन है वो असमानुपातन अभिक्रिया या डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन कहलाती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कॉपर असमानुपातन अभिक्रिया में भाग ले रहा है।
अब हम बात करते हैं सेकेंड और थर्ड Transition सीरीज़ या फोर डी और फाइव डी Transition सीरीज़। तो यहाँ पर जनरल प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो वही वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। तो ये सेकेंड और थर्ड Transition सीरीज़ के जो आयंस हैं उनकी भिन्न भिन्न ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रखी है। तो यहाँ पर ये सेकेंड Transition सीरीज़ में यहाँ ये फर्स्ट Transition सीरीज़ का जो मैग्नीज था वो फैमिली है और उसके अकॉर्डिंग इसी ग्रुप में मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट्स हो रही हैं जो प्लस एट तक, जो सबसे ज़्यादा स्टेबल ऑस्मियम की है प्लस एट तक, तो ट्रेंड वही है। जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो पहले जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उनकी संख्या बढ़ती है मैक्सिमम की तरफ, फिर वापस कम होने लग जाती है। तो सेकेंड और थर्ड Transition सीरीज़ के जो एलिमेंट्स हैं वो भी वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, लेकिन जितने variable oxidation state first Transition series के एलिमेंट करते हैं उतने सेकेंड और थर्ड वाले नहीं करते हैं। फिर हम बात करते हैं एटॉमिक रेडियाई की या साइज़ की। तो अगर हम किसी एक वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं तो इस प्रकार से ये वेरिएशन मिलता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जब हम एक ही वर्ग में ऊपर से नीचे आ रहे हैं, अर्थात फर्स्ट Transition सीरीज से सेकंड में आते हैं, तो फर्स्ट से जब सेकंड में आए तो साइज़ बढ़ गया। और यहाँ लेंथनम यानी जो पहला वर्ग है Transition सीरीज़ का, उसमें जब हम सेकेंड Transition सीरीज से थर्ड में आ रहे हैं तो साइज़ बढ़ रहा है, लेंथनम का साइज़ बढ़ रहा है। लेकिन Transition सीरीज़ का जो दूसरा वर्ग है या आवर्त सारणी का जो फोर्थ ग्रुप है, उसमें जब हम टॉप टू बॉटम आ रहे हैं तो क्या देख रहे हैं कि फर्स्ट Transition सीरीज से सेकेंड Transition सीरीज में आने पर साइज थोड़ा बढ़ गया, लेकिन जब सेकेंड से थर्ड में आते हैं, सेकेंड से थर्ड में, ए, हाँ, सेकेंड से थर्ड में आते हैं तो यहाँ पर ये देखेंगे कि साइज लगभग सेम है, कहीं साइज यूँ थोड़ा कम हो गया है, कहीं साइज सेम रहता है। इस प्रकार सेकेंड Transition सीरीज से थर्ड Transition सीरीज में आकार लगभग कांस्टेंट बना रहता है, एटॉमिक रेडियाई है वो लगभग कांस्टेंट बनी रहती है। तो ऐसा क्यों?
फर्स्ट से सेकंड में आए तब साइज़ बढ़ गया, एटॉमिक रेडियाई बढ़ गया, लेकिन सेकंड से थर्ड में आते हैं तो इनका जो एटॉमिक रेडियाई है या साइज़ है वो लगभग कांस्टेंट क्यों है? तो उसका रीज़न है यहाँ पर ये लेंथनम। लेंथनम के बाद 14 एलिमेंट्स और आते हैं जिनको हम अलग से नीचे रखते हैं, फोर एफ वाले, जिन्हें हम लेंथेनाइड्स कहते हैं। और वो जो लेंथेनाइड्स हैं वो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन शो करते हैं और उस लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का इफेक्ट यहाँ पर जो थर्ड ट्रांजिशन सीरीज है जो इसके बाद में आ रही है लेंथेनम के बाद में, उनके ऊपर होगा। तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के इफेक्ट से इनका साइज कम हो जाता है। इस कारण से जब हम सेकंड से थर्ड ट्रांजिशन सीरीज में आते हैं किसी एक वर्ग में तो साइज इनका सेम रहता है। ये कॉमन डी ब्लॉक जो एलिमेंट्स हैं उनका एक एप्लीकेशन या उनका जो इम्पोर्टेंस है वो है। तो ये जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स शो किए हुए हैं ये नेचुरली अकरिंग इन बायोलॉजी, जैसे आपने काफ़ी सिस्टम पढ़े होंगे वहाँ पर जैसे साइटोक्रोम वगैरह है या हीमोग्लोबिन है, इन सब में ये ट्रांजिशन एलिमेंट है वो पाए जाते हैं। ये कुछ ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं जो फार्मास्यूटिकल में यूज़ होते हैं, मेडिसिन्स के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा जो कॉमन एप्लीकेशन है वो हमने स्टार्टिंग में जब पढ़ी थी कि इनका कैटलिस्ट के रूप में भी यूज़ होता है, तो कैटलिस्ट के रूप में भी डी ब्लॉक एलिमेंट्स का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अब हम बात करते हैं कंपैरिजन की। तीनों जो ट्रांजिशन सीरीज़ है उनमें कंपैरिजन देख लेते हैं। तो जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ है उसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें और उसका कंपैरिजन करें सेकंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज़ के साथ, तो हम ये देखेंगे कि फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ में जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसमें अधिकांश रेगुलरिटी पाई जाती है। दो एलिमेंट ऐसे हैं जहाँ पर हमें लगता है कि वो इरेगुलरिटी है, लेकिन उसका रीज़न है।
वो अधिक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के लिए इस प्रकार से अपना कॉन्फ़िगरेशन चेंज कर लेते हैं। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर 24 होता है तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 3d4 4s2 होना चाहिए, लेकिन वो कन्वर्ट हो जाता है three D five four S one में, जिससे ये दोनों ही हाफ फील्ड कंडीशन में आ जाते हैं और स्टेबल हो जाते हैं। और कॉपर में three D nine four S two होना चाहिए था, लेकिन अधिक स्टेबिलिटी के लिए कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाता है थ्री डी टेन और फोर एस वन में। जो सेकेंड ट्रांजिशन सीरीज़ है उसमें लगभग सिक्स एलिमेंट्स ऐसे हैं जो इरेगुलरिटी शो करते हैं। और जब हम थर्ड ट्रांजिशन सीरीज़ में आते हैं तो वहाँ पर मुख्य रूप से ये जो दो एलिमेंट हैं ये ही इरेगुलरिटी शो करते हैं। तो यहाँ पर जो सेकेंड ग्रुप में इरेगुलरिटी है उसको हम थियोरेटिकल बेस पे एक्सप्लेन, मतलब उसका कोई रीज़न नहीं मिलता है। ये इनका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो हम प्रैक्टिकली आयनाइजेशन पोटेंशियल वगैरह स्टडीज़ करते हैं या इलेक्ट्रोकेमिकल स्टडीज़ करते हैं, उसके आधार पर उनका अध्ययन किया जाता है। सेकेंड जो फैक्टर है जिसके द्वारा हम कंपैरिजन करेंगे वो है रिएक्टिविटी ऑफ एलिमेंट्स। तो जब हम रिएक्टिविटी की बात करते हैं तो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ की जो रिएक्टिविटी है वो सेकेंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज़ की तुलना में अधिक होती है। फिर स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, तो जब हम फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ से थर्ड ट्रांजिशन सीरीज़ की तरफ जाते हैं तो जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है उनका स्टेबिलिटी घटता जाता है और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट का स्टेबिलिटी बढ़ता जाता है। और नीचे हम जैसा कि आपने देखा कि मुख्य रूप से जो ऑस्मियम है वो प्लस एट तक ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर देते हैं। फिर हम मैग्नेटिक प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग अगर इनमें कंपैरिजन करें तो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ के जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैं उनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को हम स्पिन ओनली फार्मूला से कैलकुलेट कर लेते कर लेते हैं। उस कंडीशन में प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल वैल्यूज़ लगभग एक समान प्राप्त होती है, जबकि सेकेंड और थर्ड ट्रांजिशन सीरीज़ के जो कंपाउंड्स हैं उनके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के लिए जब हम मैग्नेटिक प्रॉपर्टी निकालते हैं तो स्पिन ओनली फार्मूला से जब वैल्यूज निकालती हैं उनमें काफ़ी जगह वेरिएशंस देखने को मिलता है। तो वो ये जो वेरिएशन है, ये वेरिएशन जो लिगेंड और मेटल आयन के जो डी ऑर्बिटल्स है उनके इंटरेक्शन में जो चेंज है उस चेंज की वजह से। इस प्रकार जो Transition सीरीज़ हैं उनमें कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज़ के अलावा ये कुछ डिफरेंसेस भी हैं। तो इस प्रकार हमने अध्ययन किया फर्स्ट Transition सीरीज़ और सेकंड Transition सीरीज़ के बारे में। और ये जो हमने स्टडी किया इसी की कंटिन्यूटी में आगे हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड वगैरह भी पढ़ेंगे जो नेक्स्ट यूनिट है। तो वहाँ पर हम इनका ये जो डिफरेंस है, जैसे फर्स्ट Transition सीरीज़ है वो नॉर्मल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाते हैं, इनके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बहुत अधिक संख्या में मिलते हैं। लेकिन जब हम सेकेंड और थर्ड Transition सीरीज़ के कंपाउंड का स्टडी करेंगे तो क्या पाएँगे कि सेकेंड और थर्ड Transition सीरीज़ के जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैं उनमें हायर ऑक्सीडेशन स्टेट वाले कंपाउंड्स ज़्यादा मिल जाते हैं और वहाँ पर मेटल क्लस्टर कंपाउंड भी बहुत अधिक संख्या में मिल जाते हैं। तो ये हमने अध्ययन किया Transition एलिमेंट्स के बारे में। तो ये स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, तो स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में फर्स्ट Transition सीरीज़ है वो मुख्य रूप से ऑक्सीजन और नाइट्रोजन या अधिक जो विद्युत ऋणी तत्व हैं उनके लिगेंड के साथ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाती है, जबकि जो सेकेंड और थर्ड वाली हैं वो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव जो एटम है उनके जो कॉम्प्लेक्स लिगेंड्स हैं उनके साथ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाती है। और ये हमने देख लिया कि कोऑर्डिनेशन नंबर है वो फर्स्ट Transition सीरीज़ में जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट या छः तक हैं उनके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड जहाँ पर समन्वय संख्या छः होती है वहाँ तक के कॉम्प्लेक्स कंपाउंड इजी गोइंग मिल जाते हैं। लेकिन सेकंड और थर्ड वाले जो हैं वो प्लस सेवन प्लस सॉरी समन्वय संख्या सात और आठ वाले कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी इजी गोइंग बना लेती है। तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स में या Transition एलिमेंट्स में इतना ही। ओके।